आप देख रहे हैं छत्तीसगढ़ का सबसे लोकप्रिय channel R N N news, खबर आप तक।
नमस्कार, मैं हूं प्रीति मधुकर और आप देख रहे हैं छत्तीसगढ़ का सबसे लोकप्रिय channel R R N news. आइए खबरों में आगे बढ़ने से पहले एक नजर डालते हैं इस वक्त की बड़ी खबरों पर।
दादा के सपने साकार करने पोते हेलीकॉप्टर से लाएगा दुल्हनिया। ना नेता, ना उद्योगपति और ना ही कोई व्यापारी, बल्कि एक किसान का बेटा हेलीकॉप्टर से जाएगा बारात। छत्तीसगढ़ ही नहीं पूरे प्रदेश के इतिहास का पहला मामला जिसमें एक किसान के बेटे ने दादा के सपने साकार करने के लिए हेलीकॉप्टर किराए कर अपनी दुल्हन लाने का फैसला किया। मुंगेली शहर से 7 किलोमीटर दूर स्थित गांव घोरपुरा गांव के बैस परिवार में हो रही शादी अंचल सहित पूरे प्रदेश में चर्चा का विषय बन गया है और इसका वजह है एक किसान के परिवार के घर पैदा हुए अंकुश सिंह, जिसके पिता महेंद्र प्रताप सिंह अपने दादा धर्मराज सिंह की सपने साकार करने के लिए हेलीकॉप्टर को किराया कर बारात जाने का निर्णय लिया। अंकुश सिंह ने बताया कि दादा धर्मराज सिंह के पिता भोपसिंह क्षेत्र में बहुत सम्मानित व्यक्ति और जमींदार थे, तो स्वाभाविक है कि उनका सोच आम लोगों से हटकर होगा। मेरी शादी तय होने से पूर्व उन्होंने अपनी इच्छा जाहिर कर बताया कि वे इस शादी को अन्य से हटकर करना चाहते हैं और बारात हेलीकॉप्टर से जाना चाहते हैं। उन्हीं की इच्छा पर शादी 22 जनवरी को तय होते ही हैदराबाद की डक्कन कंपनी से हेलीकॉप्टर के लिए बात किया गया, जिससे मुंगेली और शहडोल में प्रशासन से हेलीकॉप्टर उतारने और सुरक्षा की अनुमति भी लिया गया।
मेरा नहीं रहा है, दादाजी का रहा है। एक्चुअल में दादाजी की सोच ऐसी हुई कि मेरे को जाना है तो हेलीकॉप्टर में जाना है। बात यहाँ से स्टार्ट हुई कि वो थोड़ा उम्र से अधिक हैं, तो वो बोले कि भाई मैं बस बस और कर कार के सिवा हेलीकॉप्टर से जाऊँगा। तो फिर हेलीकॉप्टर अब उनके आदेश का पालन पिताजी ने किया, तो फिर पापा जी बोले कि करना है, तो फिर उनके आदेश का पालन हुआ और कुछ नहीं। हेलीकॉप्टर के बारे में इसलिए सोचा गया क्योंकि मेरे दादाजी जो हैं वो मालगुजार हैं और एक बड़े ज़मींदार के पुत्र हैं, और ऐसे ज़मींदार जिनका नाम है स्वर्गीय श्री भोप सिंह, वो यहाँ के ऐसे ज़मींदार रह चुके हैं। मैं उनके बारे में मैं बोलने लायक तो नहीं हूँ, पर मैं ये बताऊँगा कि वो जब घर से निकलते थे और जब घर वापस आते थे तब तक का सिर्फ उनका कार्य होता था जनसेवा। जिनका भी भला कर सकें, जैसे भी भला कर सकें, जिस प्रकार से कर सकें, वो भला करते थे। तो ऐसे महान पुरुष के पुत्र का सोच इतना बड़ा हो, ये कुछ ज़्यादा सोचने वाली बात नहीं है। तो बस उन्हीं की सोच और हम उनका आदेश और हमारा पूरा करने का
शुरू से ही पिताजी की छवि के अनुरूप पोते की शादी देखने की इच्छा थी और मेरा उम्र भी अब बयासी वर्ष का हो गया है। चार पहिया से 250 से 300 किलोमीटर की सफ़र कर बारात जाना मुश्किल है, इसलिए पोते अंकुश से हेलीकॉप्टर से बारात जाने की इच्छा जाहिर किया और वे लोग इसे कर दिखाए। मेरे लिए खुशी की बात है कि मेरे पोते मेरा इतना सम्मान
एक तो शरीर से कमज़ोर, बस से पहुँच नहीं सकता, दूर का मामला है। तो मैं ये सोचा कि भाई मैं गाड़ी से नहीं जा सकता और अगर हेलीकॉप्टर मिल जाए तो उसमें बैठ के मैं जा सक जा सकता हूँ। और नाती के शादी में शहडोल में लगा तो वहाँ तक मैं हेलीकॉप्टर से जाऊँगा और नहीं तो मैं घर में रहूँगा, आप लोग जाना, लड़के लोगों को बोला। अब स्वास्थ्य स्वास्थ्य के कारण मैं मेरे लड़का का शादी धूमधाम से नहीं कर पाया, इसलिए मन में आया कि नाती के शादी में मैं अपना पूरा करूँगा। तो दूर में शहडोल यहाँ से 200 किलोमीटर है, इसलिए उस शरीर के अस्वस्थता के कारण मैं बोल दिया कि भाई अगर व्यवस्था हो जाए तो हेलीकॉप्टर से जा सकता हूँ, आ सकता हूँ।
करते हैं। 22 जनवरी को मुंगेली के घोरपुरा गांव से बैस परिवार की बारात हेलीकॉप्टर से शहडोल जाएगी और 23 जनवरी को आदर्शिता से अंकुश की शादी कर दुल्हन को हेलीकॉप्टर से लाएंगे। इस शादी के चर्चे हर जुबान पर लिया जा रहा है। परिवार सहित क्षेत्र के सभी लोगों को अब 22 और 23 जनवरी का इंतजार है, जब दूल्हा अंकुश सिंह हेलीकॉप्टर से दादा को लेकर बारात जाए और अपनी दुल्हन लेकर आए। इस पूरे शादी में अंकुश सिंह के पिता महेंद्र प्रताप सिंह ने अपने पिता की इच्छा और पुत्र का शौक और अपनी स्वर्गीय पत्नी मांडवी सिंह को दिए वचन को पूरा कर एक आदर्श पुत्र, पति और पिता बनकर मिसाल कायम किया। आरएनएन न्यूज़ के लिए जिला मुंगेली से नीलकमल सिंह ठाकुर की रिपोर्ट।